आइए दोस्तों, हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे अपने कैश फ्लो स्टेटमेंट का ICAI Module बैच। ठीक है, ICAI Module बैच हमने नया नया स्टार्ट करा, आपके न्यू सिलेबस के हिसाब से ही पूरी की पूरी मॉड्यूल हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं। ध्यान रहे दोस्तों, ICAI Module बैच में जो कैश फ्लो स्टेटमेंट चैप्टर है उसका अब लास्ट क्वेश्चन बचा है, बाकी सारे क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, वीडियो प्रोवाइड कर चुके हैं। दोस्तों सारे के सारे वीडियोस की मैंने एक ही playlist बना रखी है जहां पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ताकि एग्जाम टाइम पे आपको किसी भी वीडियो को फाइंड आउट ना करना पड़े। तो आप अगर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे एक लिंक मिलेगी, जो playlist की लिंक है, वहाँ पे क्लिक करते ही आप जो है playlist में चले जाएंगे और playlist में किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत है आप वो वीडियो ओपन करके देख सकते हैं। जल्दी से आ जाइए सर, लास्ट क्वेश्चन बचा है आपके पास में। जैसे ही वो ख़त्म हो जाता है आपके पास में कैश फ्लो स्टेटमेंट का ICAI Module बैच कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद हम next question, next chapter start करेंगे। मोस्ट प्रोबेबली हम यहाँ पे बाईबैक स्टार्ट करेंगे। बाईबैक जल्दी से ख़त्म हो जाएगा, I think दो ही दिन में आपके पास में पूरा चैप्टर अपलोडेड मिल जाएगा। ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर। जल्दी से आ जाइए, अब लास्ट क्वेश्चन बाकी है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उसके बाद तो काम खत्म हो चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है? कहता है कि सर जी आपके पास में कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा है। ठीक है जी, कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास में। कहता है किसी एबीसी लिमिटेड, खैर नाम से तो क्या ही लेने देना है, वो भी खुद अपने आप से ही नाम लिख लेते हैं। कहते हैं बैलेंस शीट की इन्फॉर्मेशन दे रखी है और आपको यहाँ पे प्रिपेयर करना है cash flow statement using indirect method. यहाँ पे क्लियरली दे रखा है कि इनडायरेक्ट मेथड से ही क्वेश्चन को सोल्व करना है। ठीक है जी, कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। बताइए क्या इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे दो साल की इन्फॉर्मेशन है और जैसे कि आपको ऑलवेज मैं करवाता हूँ सर, ये दो साल की इन्फॉर्मेशन को आप ऑलवेज क्या करेंगे सर, ऑलवेज आपके पास में, ऑलवेज आपके पास में क्या करेंगे सर, आपके पास में राउंड करेंगे। ठीक है, ऑलवेज आपके पास में क्या करेंगे सर जी, राउंड करेंगे। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओपनिंग और क्लोजिंग आगे पीछे दे सकता है, हमें यहाँ पे ध्यान रखना है सर। इस बार ओपनिंग यहाँ पे है और क्लोजिंग यहाँ पे है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कहते हैं शेयर कैपिटल है, रिजर्व एंड सरप्लस है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग है। ये ऊपर ऊपर से ही रीड करना होता है सबसे पहले। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, इसके बाद नोट्स में आपको चीज़ें गिवन है, पढ़ लीजिएगा। शेयर शॉर्ट टर्म आपके पास में बोरोइंग है जिसमें बैंक लोन है आपके पास में। इसके बाद ट्रेड पेबल है, अदर करंट लाइबिलिटी है, नोट नंबर टू पढ़ेंगे। ठीक है, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट के लिए नोट नंबर थ्री में डिटेल इन्फॉर्मेशन है। कहता है करंट इन्वेस्टमेंट आपके पास में है, इन्वेंट्री है, ट्रेड रिसीवर के लिए भी कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है नोट नंबर फोर में, और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, ये तो लास्ट की बात है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में तो क्या ही चीज़ होती है, डायरेक्ट आंसर गिवन है आपको। ठीक है, ओपनिंग ऐड करेंगे, क्लोजिंग आंसर आना चाहिए। ठीक है, कहते हैं कि सर अदर करंट असेट आप पे इसमें जो है वो मेनली प्रीपेड एक्सपेंस ही है जो आपको गिवन है। ठीक है, इसके बाद नोट्स टू अकाउंट्स में आपको गिवन है सबसे पहले तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग में नाइन परसेंट वाले डिबेंचर है, नाइन परसेंट को आप हाईलाइट करिएगा, ठीक है, नाइन परसेंट को मार्क करिएगा दोस्तों, नाइन परसेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नाइन परसेंट देने का मतलब है कि सर इंटरेस्ट की हिडन इन्फॉर्मेशन गिवन है जिसकी ट्रीटमेंट ऑलवेज आपको करके आनी है, क्वेश्चन में अगर नहीं भी कहा है तो भी, ठीक है, जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन में भी हम कर चुके हैं, question number eleven, question number twelve, जिसमें हम ऑलरेडी ये बता चुके हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं कि सर आपके पास में अदर करंट लाइबिलिटी में भी डिविडेंड वगैरह है, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ लेंगे। इसके बाद लाइबिलिटी फॉर एक्सपेंसेस वगैरह है, प्लांट एंड मशीनरी में डेप्रिसिएशन माइनस करके भी वैल्यू गिवन है। ट्रेड रिसीवेबल में ग्रॉस अमाउंट गिवन है जिसमें प्रोविजन भी है, प्रोविजन को लेस करके ही आपको डायरेक्ट नेट अमाउंट भी गिवन है, ठीक है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन मेन चीज़ यहाँ पे स्टार्ट होती है। कहते हैं कि sir net profit for the end of the thirty first March two thousand one after charging depreciation, कहता है कि sir one lakh twenty thousand, depreciation कितना है one lakh twenty thousand, sorry one lakh eighty thousand, कहता है कि सर नेट प्रॉफिट इतना है आफ्टर चार्जिंग डेप्रिसिएशन, मतलब कि net profit after depreciation ten lakh forty thousand है। और आपको पता है सर जी डेप्रिसिएशन अगर लेस हो चुका है तो आपको क्या करना पड़ता है सर, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में डेप्रिसिएशन को एड बैक करना पड़ता है। तो स्टार्टिंग पॉइंट हमारा यही रहेगा टेन लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद एक और एंट्री बताएंगे जहाँ पे one lakh eighty thousand depreciation के नाम हम एड बैक करेंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग पॉइंट कितना होगा sir, starting point ten lakh forty thousand से होगा। ये आपके पास में ऑपरेटिंग एक्टिविटी का स्टार्टिंग पॉइंट है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है। वन लाख एटी थाउजेंड क्या होगा सर, अलग से हम यहाँ पे इसकी ट्रीटमेंट दिखाएंगे सर, डेप्रिसिएशन के नाम ऐड कर देंगे, ठीक है। तो इसे हाईलाइट कर लीजिए, डेप्रिसिएशन के नाम आपके पास में ऐड बैक होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद कहता है सर ट्रेड रिसीवेबल में ध्यान रहे sir, trade receivable of two lakh thirty thousand were determined to be worthless, और उसको हमने क्या कर दिया सर, राइट ऑफ कर दिया है, और against the provision for the doubtful डेप्ट account आपके पास में ड्यूरिंग द ईयर. देखिए राइट ऑफ कर देते हैं, ठीक है, और इसके लिए प्रोविजन बनाई थी। मुझे बताइए सर प्रोविजन कहाँ पे जाती है सर, पीएनएल में। लेकिन कह रहा है कि सर पीएनएल में गई है लेकिन इसको हमने राइट ऑफ कर दिया, मतलब कि ख़त्म कर दिया। अगर वो चीज़ ख़त्म हो चुकी है तो उसकी कोई एंट्री बनती ही नहीं है, ठीक है। तो इसकी कोई एंट्री नहीं बनेगी आपके पास में, इसकी कोई एंट्री नहीं बनती है, काम ही ख़त्म हो चुका, ठीक है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। देखिए इसकी एंट्री बनती क्या बनती है सर, प्रोविज़न है तो पीएनएल में गया होगा, और प्रोविज़न पीएनएल में गया होगा तो सीधी सी बात है ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इसका यहाँ पे ट्रीटमेंट करना पड़ता है। लेकिन इसने कहा कि इसको तो हमने राइट ऑफ कर दिया तो ख़त्म कर दिया ना, ख़त्म कर दिया तो बात भी ख़त्म हो गई, काम ही ख़त्म। नेक्स्ट बताइए, अच्छा ख़त्म हो गया क्या?
चलिए, दो ही एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी, काम ही खत्म हो गया। तो अच्छे एक के बाद एक हम एनालिसिस कर लेते हैं सर। बताइए, सबसे पहले तो सर जी यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ। सबसे पहले तो डिबेंचर्स की बात। कहते हैं कि हमने डिबेंचर्स को इशू करा है at the end of the year, ठीक है। इशू करने से तो पैसा मिलता है और डिबेंचर एक तरीके से फाइनेंशियल एक्टिविटी है। डिबेंचर आपके पास में एक तरीके से क्या है सर, फाइनेंशियल एक्टिविटी है। तो फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे और क्या करेंगे सर, फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे और ऐड बैक करेंगे। इशू करने से पैसा मिलता है ना, तो ऐड करेंगे, ठीक है। ये आपकी ट्रीटमेंट हो गई। इसके बाद इसकी इंटरेस्ट की ट्रीटमेंट भी करना भूलना नहीं है, ठीक है। और इंटरेस्ट की ट्रीटमेंट क्या होगी सर बताइए। कहता है कि sir at the end of the issue करा है तो इंटरेस्ट क्या बनेगा कुछ, मुझे बताइए sir. At the end of the year आपने जो है इसे इशू करा है तो इस पर कोई इंटरेस्ट बनेगा? आंसर इज़ नो, कोई लॉजिक ही नहीं बनता, ठीक है। इस पर इंटरेस्ट बनाने का कोई लॉजिक ही नहीं बनता क्योंकि at the end of the year तो अभी अभी इशू करे हैं तो इस पर कोई इंटरेस्ट नहीं बनेगा, ठीक है। तो इन प्रोविजन के हिसाब से, इन रूल के हिसाब से तो इंटरेस्ट बनता है, लेकिन आपने issue at the end of the year करा है इसलिए इंटरेस्ट नहीं बन रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद डिविडेंड आपने पेएबल था आपके पास में ओपनिंग में, लेकिन क्लोजिंग में नहीं दिख रहा है। इसका मतलब वही जो प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने करवाया था। क्या सर इसका मतलब निकल के आता है? इसका मतलब है कि डिविडेंड पे कर दिया है। डिविडेंड फाइनेंशियल एक्टिविटी है, फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे और पे करना मतलब कि कैश कम होगा, माइनस करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे नाइन लाख को हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ पे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे और लेस करेंगे, ठीक है। फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को आप क्या करेंगे सर, लेस कर देंगे, काम ही ख़त्म करेंगे। लाइबिलिटी फॉर एक्सपेंस गिवन है सर जी। लाइबिलिटी फॉर एक्सपेंस मतलब कि करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी मतलब कि वर्किंग कैपिटल का पार्ट है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इसकी एंट्री करेंगे। अच्छा मुझे बताइए सर ये इंक्रीज हो रहा है या फिर डिक्रीज हो रहा है? तो करंट लाइबिलिटी आप देखें तो थ्री लाख थर्टी थाउजेंड थी, टू लाख सेवेंटी थाउजेंड हो गए, मतलब कि डिक्रीज हो रही है। और डिक्रीज होती है तो सीधी सी बात है आपका इसका मतलब निकल के आता है आपने पेमेंट कर दिया होगा, माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को क्या करना पड़ेगा सर, माइनस करना पड़ेगा। डिफरेंस कितना है बताइए, three thirty minus two seventy, difference आपके पास में है सिक्सटी थाउजेंड का। तो सिक्सटी थाउजेंड का ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इसका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सिक्सटी थाउजेंड को क्या करना पड़ेगा सर, आपके पास में यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्टिविटी लेस करके आएंगे, ठीक है सर। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ये चीज़ माइनस करके आएंगे, ठीक है सर, ओके। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं कि सर प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में सर प्लांट एंड मशीनरी है जो कि डेप्रिसिएशन माइनस करके प्लांट एंड मशीनरी से रिलेटेड और कोई नहीं है, ठीक है। तो कहता है कि सर ईयर की स्टार्टिंग में twenty one lakh twenty thousand का था, अब कितना हो गया thirty two lakh eighty thousand का। सीधी सी बात है प्लांट एंड मशीनरी असेट वगैरह आपके पास में इंक्रीज हुआ है, तो सीधी सी बात है इसका मतलब होगा कि आपने परचेस किया है। कितने का परचेस किया है, डिफरेंस बताइए।
तो डिफरेंस आपके पास में कितना निकल के आया सर, इलेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड। अब इसकी दो तरीके से ट्रीटमेंट हो सकती है। इलेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड आ रहा है, मैं कह रहा था सर इसकी दो ट्रीटमेंट हो सकती है। या तो आप ये eleven lakh sixty thousand direct आप क्या करेंगे सर, अपना इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है ना, तो इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में आप जाके ये क्या हुआ सर, ये आपके पास में परचेज हुआ तो वो माइनस करके आएंगे, ठीक है। इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में eleven lakh sixty thousand minus करके आएंगे और बात ख़त्म करेंगे। दूसरी एक और ट्रीटमेंट हो सकती है कि इसमें आप डेप्रिसिएशन के साथ चीज़ें लीजिए, मतलब कि आप इसका डिफरेंस ले लीजिए डेप्रिसिएशन के साथ, ठीक है। इसका कितना डिफरेंस आ रहा है, डेप्रिसिएशन सिंपली ऐड करना होता है और कुछ नहीं, ठीक है। तो इसका डिफरेंस कितना आ रहा है, forty lakh seventy thousand minus twenty seven lakh thirty thousand, तो ये डिफरेंस आपका आपका आएगा thirteen lakh forty thousand, thirteen lakh forty thousand. ये जो थर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड है इसका ट्रीटमेंट आप करेंगे, इसकी दो ट्रीटमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहले तो ये आप जो है फाइनेंशियल सॉरी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है ना, तो इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में जाएंगे और इसे लेस करेंगे सबसे पहले एंट्री। दूसरी एक और एंट्री करनी पड़ेगी डेप्रिसिएशन, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएंगे, ठीक है, और डेप्रिसिएशन इसको आपको जो है एड बैक करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे डेप्रिसिएशन कंसीडर कर लिया ना आपने, तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाके आपको जो है क्या करना पड़ेगा सर, एड बैक करना पड़ेगा। डेप्रिसिएशन कितना बन रहा है सर, डेप्रिसिएशन ऑलरेडी कहीं ना कहीं गिवन था वैसे तो, ठीक है, यहाँ पे भी गिवन था, देख लीजिए डेप्रिसिएशन, ठीक है, वन लाख एटी थाउजेंड, और डेप्रिसिएशन यहाँ पे एक ही चीज़ है तो इसका ही डेप्रिसिएशन होगा। एक बार आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, seven lakh ninety thousand divide by six lakh ten thousand करिए, ninety thousand minus six lakh ten thousand, एक ही चीज़ है तो इसका ही डेप्रिसिएशन है, देख लीजिए वन लाख एटी थाउजेंड, तो one lakh eighty thousand add back करेंगे, ठीक है। दो ट्रीटमेंट यहाँ पे बनेगी, ठीक है, तो दोनों में से कोई भी फॉलो कर सकते हैं। जनरली आईसीआई जो है यहाँ पे किस तरीके से करता है, ये लंबी प्रोसेस करता है, ठीक है, कि इसका डेप्रिसिएशन अलग से दिखाया जाए और इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी दर यहाँ पे अलग से दिखाया जाए, ठीक है। तो दोनों ट्रीटमेंट आपके पास में हो सकती है, मैंने तो आपको दोनों बता दी, लेकिन आईसीआई यही फॉलो करता है तो आप यही फॉलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसमें ये एक ही ट्रीटमेंट बनेगा, इसमें दो ट्रीटमेंट बनेगी, ठीक है जी, काम खत्म, ओके। तो ये चीज़ आपके पास में हो जाती है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या था, नेक्स्ट पॉइंट क्या था कि sir trade receivable gross amount आपको गिवन है और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट, यहाँ पे भी सेम चीज़, लेकिन आईसीआई जो फॉलो करता है वही करवा रहा हूँ, ठीक है, ताकि कोई दिक्कत ना आए। यहाँ पे भी सेम ऊपर की तरह ही आईसीआई इसी तरीके से फॉलो करता है कि इस चीज़ को हमने कंसीडर किया, प्रोविजन को अलग से कंसीडर करेंगे पीएनएल की ओर, तो दो ट्रीटमेंट आपके पास में हो जाएगी। सबसे पहले इसका डिफरेंस क्या आ रहा है देखिए ज़रा, कहता है कि सर ट्रेड रिसीवेबल तो आपके पास में क्या है सर, वर्किंग कैपिटल का पार्ट है। वर्किंग कैपिटल आपके पास में क्या हो रही है सर, असेट है, असेट आपके पास में इंक्रीज हो रही है, तो सीधी सी बात है ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएंगे और माइनस करेंगे, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएंगे माइनस करेंगे, डिफरेंस कितना है twenty eight lakh thirty thousand minus twenty three lakh ninety thousand, तो कितना, एक मिनट वापस से, twenty eight lakh thirty thousand minus twenty three lakh ninety thousand, आपके पास में आंसर आएगा फोर लाख फोर्टी थाउजेंड। तो फोर लाख फोर्टी थाउजेंड क्या करेंगे सर, माइनस करके आएंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में, ठीक है। ये चीज़ आपके पास में सबसे पहले। इसके बाद प्रोविज़न की भी एक एंट्री करनी पड़ेगी आपके पास में। प्रोविज़न की डिफरेंस कितना आ रहा है देखिए ज़रा, one lakh ninety thousand minus आपके पास में आ, कितना है, one lakh ninety thousand minus आपके पास में यहाँ पे बन जाएगा आपके पास में ये फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा। ये भी हमें ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इसको क्या करना पड़ेगा सर, सीधी सी बात है, प्रोविज़न आपके पास में है, प्रोविज़न आपके पास में क्या है सर, इंक्रीज हो रही है या फिर डिक्रीज हो रही है सर, इंक्रीज आपके पास में हो रही है, ठीक है। और प्रोविज़न आपके पास में इंक्रीज होती है मतलब कि आपके पास में sir profit and loss account में माइनस होगा, ऐड बैक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऐड करेंगे, कितना डिफरेंस है, फोर्टी थाउजेंड। अच्छा, इसी के साथ कुछ राइट ऑफ की यहाँ पे इंफॉर्मेशन थी, उसे हम कंसिडर कर लेते हैं। कहते हैं कि सर आपके पास में राइट ऑफ कर दिया था टू लाख थर्टी थाउजेंड की। अब देखिए इसकी दो ट्रीटमेंट आपको हो सकती है। कहते हैं कि सर टू लाख थर्टी थाउजेंड की आपने जो है राइट ऑफ किया है ना, तो उसका आप एक काम कर सकते हैं, उसका रिवर्स कर सकते हैं एंट्री को, ठीक है। राइट ऑफ किया है तो सीधी सी बात है पी एन एल में आपके पास में प्रोविजन दिख रहा होगा, उसे रिवर्स कर दीजिए और ट्रेड रिसीवेबल को रिवर्स कर दीजिए। रिवर्स करने का मतलब है सिंपली आपके जो राइट ऑफ किया मतलब कि कैंसिल किया उसे ऐड बैक कर दीजिए। तो आप इसका दो चीज़ें कर सकते हैं। ये जो फोर लाख फोर्टी थाउजेंड आए इसमें two lakh thirty thousand add कर दीजिए, दोनों में two lakh thirty thousand add कर दीजिए, ठीक है। इसमें भी प्रोविजन में भी, ठीक है, दोनों में two lakh thirty thousand add कर दीजिए और इसकी ट्रीटमेंट कर दीजिए। ये एक आपके पास में तरीका है, या फिर कम्प्लीटली ये टू लाख थर्टी थाउजेंड को इग्नोर कर दीजिए। दोनों तरीके आपके पास में सही है, दोनों तरीके से सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। देख लेंगे आईसीआई ने किस तरीके से किया है। यहाँ पे दोनों ट्रीटमेंट सही रहेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। या तो आप फोर लाख फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड को ट्रीट कर दीजिए, या फिर दोनों में two lakh thirty thousand add करके उसे ट्रीट करिए। इन दोनों का मतलब एक ही निकल के आता है कि आपने इस ट्रीटमेंट को ख़त्म कर दिया है, ठीक है सर। ये चीज़ भी आपके पास में क्लियर। और कोई यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो हमसे यहाँ पे रह गई वो कहता है कि हाँ जी सर, जो वर्किंग नोट में नहीं थी ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन है। कहता है कि सर शेयर कैपिटल है उतनी ही है, अगर इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है तो इसकी कोई ट्रीटमेंट नहीं बनेगी। रिजर्व एंड सरप्लस आपको दे रखा है, रिजर्व एंड सरप्लस कैसे दे रखा है, प्रॉफिट एंड लॉस आपको तो दे रखा है। रिजर्व एंड सरप्लस कहता है sir ji twenty six lakh fifty thousand का था, वो कितना हो गया thirty six lakh ninety thousand का। इसमें जनरल रिजर्व ऐसा कुछ लिखा नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दो इसमें, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद कहता है कि सर शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स आपको पास में कहता है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स मतलब कि करंट लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी तो सीधी सी बात है वर्किंग कैपिटल का पार्ट बनेगा। वर्किंग कैपिटल का पार्ट आपके पास में जाएगा, आपके पास में कितना डिफरेंस है सर, आपके पास में डिफरेंस आपके पास में निकल के आता है कि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का था और आपके पास में कितना हो गया सर थ्री लाख। लेकिन ये बैंक लोन है, इसने क्लियरली दे रखा है।
बैंक लोन है तो सीधी सी बात है ये वर्किंग कैपिटल का पार्ट नहीं बनेगा, ये जाएगा कहाँ सर, फाइनेंशियल एक्टिविटी में। तो ये जो डिफरेंस है one lakh fifty thousand increase हुआ है, इंक्रीज होता है मतलब कि आपने और उधार ले रखा है, बैंक लोन ले रखा है, तो वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे और वहाँ जाके वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को ऐड करके आइए। तो फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाएंगे और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड जो इसका डिफरेंस है वो ऐड करके आएंगे, ठीक है। तो वहाँ पे one lakh fifty thousand add करके आइए। इसके बाद ट्रेड पेबल, ये तो आपके पास में वर्किंग कैपिटल का पार्ट है, कितना है सर, कहता है एट लाख एटी थाउजेंड था, एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो गया, मतलब कि लाइबिलिटी कम हो रही है, ठीक है। तो लाइबिलिटी कम होती है तो सीधी सी बात है, इसका मतलब है कि कैश कम हो रहा है तो उसे माइनस करेंगे। कितना डिफरेंस है, एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये डिफरेंस आपके पास में आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड का। सिक्सटी थाउजेंड आपको क्या करना पड़ेगा सर, माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। Operating activity sixty thousand minus, ठीक है, हाईलाइट कर दो, चीज़ें क्लियर है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं सर, ये तो वर्किंग नोट का पार्ट है, वहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया, प्लांट एंड वो हो गया। करंट इन्वेस्टमेंट, करंट इन्वेस्टमेंट आपके पास में कहता है सर, करंट इन्वेस्टमेंट आपके पास में कहता है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी आपके पास में रहती है। कहते हैं कि सर आपके पास में इलेवन लाख एटी थाउजेंड का था, फिफ्टीन लाख का हो गया, इन्वेस्टमेंट बढ़ा है मतलब कि पैसा गया होगा, ठीक है, तो कैश कम हो गया मतलब कि माइनस करना पड़ेगा। कैश कम हो गया इसका मतलब माइनस करना पड़ेगा fifteen lakh minus eleven lakh eighty thousand. कहता है कि सर थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड का डिफरेंस हुआ, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिला। इन्वेस्टमेंट है sir, investing activity, investing activity और ये आपके पास में परचेज किया होगा आपने तो माइनस करना पड़ेगा, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी माइनस करेंगे, ठीक है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी माइनस करेंगे आपके पास में, ये हाईलाइटर से हमने हाईलाइट कर दिया और ये चीज़ ख़त्म। इसके बाद कहता है सर इन्वेंट्री, इन्वेंट्री में आपको कहता है कि सर ट्वेंटी लाख टेन थाउजेंड की थी, नाइनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की हो गई। इन्वेंट्री आपके पास में क्या है सर, आपके पास में ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट है, सॉरी आपके पास में वर्किंग कैपिटल का पार्ट है और वर्किंग कैपिटल ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएगा। कहता है इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है, सॉरी असेट कम हो रहा है, इन्वेंट्री कम हो रही है, तो इसका मतलब ऐड करेंगे twenty lakh ten thousand minus nineteen lakh twenty thousand, difference ninety thousand आ रहा है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएंगे, ऐड करके आएंगे, कितना सर नाइन्टी थाउजेंड, काम खत्म, ठीक है, काम खत्म। यहाँ पे हम यहाँ पे ले लेते हैं अपना हाईलाइटर, इसे हाईलाइट कर देते हैं और काम अपने पास में ख़त्म। लीजिए, इसके बाद कहता है अदर करंट असेट है जिसमें प्रीपेड एक्सपेंस है। प्रीपेड एक्सपेंस तो आपके पास में क्या ही होगा सर, वर्किंग कैपिटल का पार्ट, तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएगा। कहता है कि सर प्रीपेड एक्सपेंस आपके पास में बढ़ा है, असेट अगर इंक्रीज होती है तो लेस हो जाती है, ठीक है। तो कहता है कि सर डिफरेंस कितना है बताइए। कहता है सर डिफरेंस आपके पास में थर्टी थाउजेंड का है, डिफरेंस कितना है थर्टी थाउजेंड का, थर्टी थाउजेंड को लेस कर देंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में।
ऑपरेटिंग एक्टिविटी लेस कर देंगे, हाईलाइट कर देंगे इस चीज़ को और काम ख़त्म करेंगे। थर्टी थाउजेंड माइनस, सारी चीज़ें हो चुकी है। सॉल्यूशन में हम इसे मैच कर लेंगे आपके पास में। सॉल्यूशन देख लेते हैं, आइए सॉल्यूशन में आ जाइए जल्दी से। यहाँ पे इसका सॉल्यूशन कहाँ है, थर्टीन का सॉल्यूशन ये रहा। सबसे पहले तो सर जी नेट प्रॉफिट से स्टार्ट करना था, बताइए टेन लाख फोर्टी थाउजेंड से स्टार्ट किया, आंसर इज यस किया है, ठीक है। तो हाईलाइट कर देंगे इस चीज़ को, येलो ले लेते हैं। चलिए टेन लाख फोर्टी थाउजेंड सबसे पहले हाईलाइट हो चुका है, ओके। इसके बाद सर नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास में क्या था, इसके साथ डेप्रिसिएशन को हमें एड बैक करना था। ध्यान रहे सर, अगर डेप्रिसिएशन को कंसिडर कर रहे हैं तो ये ट्रीटमेंट हमें करनी पड़ेगी, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। दो एंट्री वन लाख एटी थाउजेंड आप जाइए और काम करिए, यहाँ पे आप जो है एड बैक करिए, और दूसरी साथ ही साथ thirteen lakh forty thousand investment activity में आपको लेस करना पड़ेगा। तो इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में जाएंगे, thirteen lakh forty thousand minus करेंगे। दूसरी एक और ट्रीटमेंट थी जो आईसीआई फॉलो नहीं करता, इलेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड यहाँ पे लिख दो और काम खत्म कर दो, ठीक है। ये चीज़ आपके पास में हो सकती है, दोनों ट्रीटमेंट आपके पास में हो सकती है, लेकिन आईसीआई ये दो मतलब कि बड़ा वाला एरिया जो है कवर करता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है हमें। इसके बाद कहता है कि सर जी ये चीज़ तो कंप्लीट हो गई और दूसरी चीज़ हमने यहाँ पे कंप्लीट करी। इसी के साथ मैं ट्रेड रिसीवेबल की बात कर लेता हूँ। सर ट्रेड रिसीवेबल में मैंने कहा दो ट्रीटमेंट हो सकती, या तो आप दोनों में two lakh thirty thousand two lakh thirty thousand add करके आमने सामने उसकी ट्रीटमेंट को ख़त्म कर दें, उस तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आईसीआई मॉड्यूल ने क्या किया है देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने कहा सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जाएंगे, ठीक है, और वहाँ पे आप क्या करेंगे सर, यहाँ पे four lakh forty thousand plus two lakh thirty thousand कर सकते हैं। आईसीआई ने क्या किया है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ट्रेड रिसीवेबल के नाम पे वही किया है, four lakh forty thousand plus करिए, four lakh forty thousand plus two lakh thirty thousand, तो सिक्स लाख सेवेंटी थाउजेंड आएगा जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। वो लेस करना है, तो इन लोगों ने क्या किया है, ऊपर यहाँ पे लेस दिखा दिया कि सारी अमाउंट लेस हो रही है, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है तो सिंपली यहाँ पे इस कॉलम में लिखिए six lakh seventy thousand less minus में, ठीक है, काम ख़त्म करिए। सारी चीज़ें एक ही चीज़ है, बस आईसीआई अपनी ट्रीटमेंट जो है वो चेंज करते रहता है, कंसिस्टेंसी नहीं है बेसिकली आपका है तो सॉल्यूशन में, ठीक है। हर बार वो उनका कुछ अलग ही ट्रीटमेंट रहता है, तो हम तो अपने सेम ट्रीटमेंट पे ही चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आईसीआई ने इस तरीके से फॉलो किया है कि two lakh thirty thousand two lakh thirty thousand दोनों में ऐड कर दो और ट्रीटमेंट को ख़त्म कर दो, ठीक है। लेकिन दोनों तरीके से हो सकता है। इन लोगों ने यहाँ पे लिखा है क्या, अच्छा यहाँ पे लिखा है देखिए बैड डेट अमाउंट 2,30,000 जो आपके पास में रिटर्न ऑफ हुई है, ठीक है, against provision for the doubtful debt during the year. In above solution bad debt जो है उसे हमने एड बैक कर दिया है, ठीक है, कहाँ पे एड बैक कर दिया, प्रोविजन में और ट्रेड रिसीवेबल में, जैसे कि हमने करा कि सर एड बैक कर दिया, ठीक है। दूसरा एक और अल्टरनेटिव सॉल्यूशन हो सकता है, कहता है अल्टरनेटिव एक और सॉल्यूशन हो सकता है कि आप एक काम करिए कि 2,30,000 को कम्प्लीटली इग्नोर कर दीजिए, ठीक है, लीजिए नोट में लिखा ही हुआ है, ठीक है, नोट्स में इन लोगों ने लिखा हुआ है कि इग्नोर भी कर सकते हैं और दोनों चीज़ आपके पास में है, ठीक है। आंसर सेम आएगा क्योंकि सीधी सी बात है, एक जगह आप ऐड कर रहे हैं, एक जगह ऐड कर रहे हैं, आमने सामने काम खत्म हो रहा है, ठीक है। तो अल्टीमेटली एक जगह आप अगर देखें तो अल्टीमेटली एक जगह लेस हो रहा है, एक जगह ऐड हो रहा है, तो आमने सामने कम्प्लीटली ज़ीरो ही हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में कोई दिक्कत देने लायक नहीं है, सिंपल से पॉइंट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोनों में से कोई भी एक सॉल्यूशन फॉलो कर सकते हैं, आईसीएआई ने दोनों ही अलाउेबल करे, ठीक है। तो प्रोविजन में आप जो है अगर ये फॉलो कर रहे हैं 2,30,000 ऐड करके, तो यहाँ पे भी 2,30,000 ऐड करना पड़ेगा। तो 2,30,000 प्लस 40,000 आपके पास में 2,70,000 आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। या फिर इसके अलावा आप यहाँ पे 40,000 और यहाँ पे 4,40,000 भी लिख सकते हैं, दोनों एक ही चीज़ आपके पास में हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद सर नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं, पहले से स्टार्ट कर देते हैं। अब आइए, सबसे पहले शेयर कैपिटल में कुछ नहीं था, रिजर्व एंड सरप्लस में कुछ ऐसा जनरल रिजर्व ऐसा कुछ बोला नहीं है, तो उसका भी कोई ट्रीटमेंट नहीं बनता। अच्छा, लॉन्ग टर्म बोरोइंग की नोट्स में है तो वहाँ पे देखेंगे। इसके बाद कहता है कि sir short term borrowing bank loan, मैंने कहा सर फाइनेंशियल एक्टिविटी में जाइए, ऐड करके आइए 1,50,000, फाइनेंशियल एक्टिविटी 1,50,000 ऐड करके आइए, ठीक है। इसके बाद कहता है कि सर ट्रेड पेएबल आपके पास में है, ट्रेड पेएबल आपके पास में जाइए ऑपरेटिंग एक्टिविटी में और 60,000 जो है लेस करके आइए, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ट्रेड पेएबल 60,000 माइनस करके आइए। ये सारी चीज़ें लेस ही हो रही है तो घबराएगा नहीं, ठीक है। ये यहाँ पे इन लोगों ने लेस ले रखा है और लास्ट में फिर वो लेस में टोटल करके लेस करते हैं, तो इसमें कोई लॉजिक नहीं बनता, ठीक है। इनकी ट्रीटमेंट में कोई कंसिस्टेंसी नहीं है, हर एक सॉल्यूशन अलग तरीके से सॉल्व करते रहते हैं ये लोग, ठीक है। इसके बाद कहते हैं कि sir other current liability note में है तो वहाँ पे देखेंगे, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट नोट्स में है वहाँ पे देखेंगे। करंट इन्वेस्टमेंट, करंट इन्वेस्टमेंट में आपको मैंने कहा इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी में जाइए, 3,20,000 माइनस करके आइए, इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी 3,20,000 माइनस, ठीक है। इसके बाद इन्वेंट्री कहा कि सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में 90,000 ऐड करके आइए, ऑपरेटिंग एक्टिविटी 90,000 ऐड करके आइए, ये रहा ऐड, ठीक है। इसके बाद कहते हैं सर जी कि कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, वो तो लास्ट की बात है, ठीक है, लास्ट में ओपनिंग ऐड करेंगे, क्लोजिंग आंसर आना चाहिए, वो तो ठीक है। आगे बताइए, कहता है कि सर अदर करंट असेट आपके पास में, अदर करंट असेट में प्रीपेड एक्सपेंस है, कहता है कि सर 30,000 आप जो है ऑपरेटिंग एक्टिविटी में लेस करके आइए, ये रहा।
लेस करेंगे, ठीक है। इसके बाद next treatment notes to the account में देख लेते हैं सर। इंटरेस्ट की कोई अमाउंट बनेगी नहीं क्योंकि at the end of the year आपके पास में हमने इशू करे थे तो इंटरेस्ट कोई बनता नहीं है। एक ही ट्रीटमेंट रहेगी, फाइनेंशियल एक्टिविटी में नाइन लाख ऐड करके आएंगे, फाइनेंशियल एक्टिविटी नाइन लाख रुपीज़ हम ऐड करके आएंगे, काम खत्म। डिविडेंड पेएबल कहता है फाइनेंशियल एक्टिविटी में लेस करके आइए, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड कर दिया। इसके बाद sir liability for the expense कहता है कि सर ऑपरेटिंग एक्सपेंस में, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में माइनस करना पड़ेगा, कितना, सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी में सिक्सटी थाउजेंड माइनस करना पड़ेगा, लीजिए, ठीक है जी, काम खत्म। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, कहता है सर प्लांट मशीनरी वगैरह में दो ट्रीटमेंट आपके पास में बनेगी, thirteen lakh forty thousand investment activity में लेस करेंगे, ठीक है, हो चुका है। और वन लाख एटी थाउजेंड आप क्या करेंगे सर, एड बैक करेंगे यहाँ पे डेप्रिसिएशन के नाम। ओके जी, ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। इसके बाद ट्रेड रिसीवेबल की बातें हो चुकी है, तो सारी ट्रीटमेंट हो चुकी है मेरे ख्याल से, ठीक है। इसका टोटल करेंगे आपके पास में, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का टोटल आप करेंगे तो आपके पास में आ जाएगा seven lakh sixty thousand. Investment activity का टोटल करेंगे sixteen lakh sixty thousand minus में आएगा, और फाइनेंशियल एक्टिविटी का नाइन लाख आपके पास में आंसर आएगा। तीनों का टोटल करेंगे तो आपके पास में आंसर आ जाएगा ज़ीरो, जिसमें ओपनिंग केस ऐड करेंगे तो आपको क्लोजिंग मिल जाएगा जो कि मैच हो रहा है, ठीक है। इसी के साथ आपके पास में ये क्वेश्चन भी ख़त्म, और ये पूरे का पूरा कैश फ्लो स्टेटमेंट का जो भी क्वेश्चन पार्ट था वो भी ख़त्म हो जाता है। अब कोई क्वेश्चन यहाँ पे बचे नहीं है जो प्रैक्टिकली डिस्कस करने पड़े, ठीक है। सिंपल सी बात थी, सिंपल सा चैप्टर था, कंप्लीट हो जाता है इसी के साथ, और यहाँ पे चैप्टर समाप्त हो जाता है। अब नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे।